है यह एवरिवन वेलकम ट्रैम मंत्रा आपका हाड़ देख स्वागत है आज हम लोग डिस्कस करेंगे भाई यूनिट इजिट का कॉंसेप्ट इस एकाई कांग इस एकाई कांग इस तरीके से निकालते हैं काई कांग तो देखो भाई एक्षल मैं कहाएगे सभी लोग सोते है और शुर्ण मुक्तिया जाता है इकस्प्रेशन का इकाई कांग क्या होग दो नहीं आपसे पूछलिया इसकी यूलिकिट क्या होगी तो यहां कुछ समझने वाली बात हैं, कॉछ concepts हैं, अगर वह आपको क्लियर होंगे, तो आप पावर्स वाले जो कॉइस्चेंस होते हैं, इनकी इजी लिए निकाल सकते हो, इस सेशन में आपको इसका बेसिक बताऊंगा, नेक्स सेशन में बहुत अच्छे लेजल के के एक्जाम में पूछा जरूर जाता है एक्जाम में जरूर पूछा जाता है ठीक है कभी-कभी सीधे सीधे कुर्शन आ जाते हैं यूनिट बताने के लिए ठीक है तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती तो आप हमें ट्राइम फॉलो कर सकते फेस्बुक पे इंस्टा अगर एक बार में ही सारी चीज के लिए हो जाएगी पेसेंस बनाके 10 मिनट के लिए देख लेना बस ठीक है हर बार हर चीज के लिए हो जाएगी फिर उसके बाद अगर एक्सेंशन भागी रह जाता है देखो भाई मैंने अपसे कहा कि मैंने एक स्पेशन लेखा 23 प्लस 92 प्लस 86 मालो यह एक स्प्रेशन मैंने आपसे लेखा और मैंने आपसे पूछा भाई यूनिर डिट या एकई का अंक या हेकांग जो वन्स प्लस प्लेश पे जमाज पहाँ है उसी कहें खूंत सब्सक्राइर तो फ्रमट स pengने लाओ configurator बिखुलाएगाट एक्याय कंक ऐसे कहले की। अगर समस्केक में मतलब अग्श। कि यह क्यकी सब्सक्राइब ट्राइब को लोगता, रहतption հहता गलौकита raises अधाव जैक करता है तो तीन दूनी चैठीश याहां पर यहां पर चैठीश हा जाता यानि कि पहले किसकी बात कर रहा हूं तो यूनिट डिट दौन ही केसिज में हम निकाल पाए मैंने सर्फ एकाई के अंग्ट पर कॉंसेंट्रेशन रख लिया ठीक है अब बात करते हैं जहां में प अगर हमें unit digit निकालनी पड़ जाए और हमारा अंशर किस तरीके से आता है तो यहीं हमें mainly देखना होता है। तो इसके लिए आप एक जिद्धानम रखो कोई भी digit कोई भी number कोई भी number को unit digit क्या हो सकती है ? जीजरो उसकती है वन हो सकती है टू हो सकती है त्रीborn ओ सपर वाइब में एत्पर न और निषसके अलावां कोई फ्रीजिट बन सकती है तो कर शयोग है दिजेट इसलेह कर च corrobor कि दिजेटी है जीरो से लेकर नौ तो जिरो मिझेट जो है वहां किसी नंबर के काट Käना crime तो यह नमबर 2 में end कर रहा है यह नमबर 7 में end कर रहा है यह नमबर 6 में end कर रहा है अब इन नमबर के किस प्रॉपर्टी अगर मुझे पता चल जाएंगी तो मैं easily किसी भी पावर फंक्षन की पावर एक्वेशन की यूनिट डिजिट निकाल पाऊंगा ठीक है तो मैं start कर रहा हूं कुछ बात बताने आपको और ध्यान ते रखना पर पहली बार में सारी चीज के लिए नमबर 2 में end करता है यूनिट प्लेश पर क्या आ रहा है दो आ रहा है पहली ब और 122 की पावर है 324 या 326 इस तरीके से माल लो तो इसका क्या मतलब है कि भाई 2 मुझे तो कॉनिटेशन दो पर रखना है और यहां पावर है तरी सारी है तो भाई क्या यूनिट डिजिट बननी चाहिए तो कुछ चीजे ध्यान दो 2 की पावर 1 कितना होता है 2 2 की पावर 2 कितना होता है 4 2 की पावर 3 कितना होता भाई 8 2 की पावर 4 कितना होता है 16 मैं सर्फ उनिट डिजिट की बात कर रहा हूं यूनिट پैस पे क्या रही है ठीके 2 की पावर 5 क्या होता है तो यहां कुछ नोटिस कर पा रहे हो आप लोग देखो मैं करवाता हूँ नोटिस यहां यूनिट डिजिट टू है यहां यूनिट डिजिट टू है और यहां पर भी यूनिट डिजिट टू है यहां पर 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 यूनिट डिज एक चीज नोटिस की मैंने यहां पावर बन थी यहां पावर फाइव थी यहां पावर नाइन थी यहां पावर में जो डिफरेंस था पावर का जो डिफरेंस था वो डिफरेंस कितने कितने का चल रहा था चार चार का पावर का डिफरेंस कितने कितने का चल रहा था चार चार का यानि कि चार पावर के बाद साइकल रिपीट हो जाती है दो चार आठ छे दो चार आठ छे दो चार आठ छे यानि कि 2 की जो cyclicity बनी चक्रियता जो बनी वो किसकी बनी चार की 2 की पावर 4 2 की पावर 8 और 2 की पावर 12 इन तीनों की unit जिट सेम हाएगी समझे बात को क्योंकि 4 की cyclicity बन दी है इसमें ठीक है मैंने लिखा 2 की पावर 6 तो 2 की पावर 6 की cyclicity कुछ तरीके से बनीगी 2 की पावर 4 इंटू 2 की पावर 2 2 की पावर 4 के बाद दुबारा से repetition होता है तो सिर्फ मैं इसको चेक कर लो कितना मिल जाएगा मुझे 4 मिल जाएगा यहां देखो 2 की पावर 6 पर मुझे क्या मिल रहे है समझे आई बत 4 के बाद फिर से repetition चलता है 4 के बाद फिर से repetition चलता है जैसे मैंने का 2 की पावर 11 तो 2 की पावर 11 को 2 की पावर 4 में तोड़ दो चार दुनी 8 गुडा 2 की पावर 3 तो यह जो होगा इसको छोड़ो यह तो 4 की साइटल से पूरी निकल गई मेरे पास क्या बचा 2 की पावर 3 यानिकी मेरा आंसर कितना आज आएगा 8 और 2 की पावर 11 कितना देता है भाई 8 देता है यूनिट पे अगर मैं यह चीज़ समझा पा रहा हूं तो थमसप कर दो ठीक है एक और चीज़ समझो नहीं पर अगर मैं आपसे कहूं कि 2 की पावर 9 तो 2 की पावर 9 आप कैसे लेखो कि 2 की पावर 4 और 4 की पावर जीटी बनगी ना और 2 की पावर एक अलग बच यह गएगा तो 2 की पावर के कितना मिलता है 2 मिलता मैं यानि कि मैं इसको समराइज कर रहा हूं यानि कि कोई भी कुश्चन मुझे दिया गया और मुझे एक्स् और मुझे से पूछता है इसका एक आई कांग की आएगा, यूनिट डिजिट आपको इसकी find out करनी है, अगर आपको इसकी unit डिजिट find out करनी है, तो आप करोगे simply unit place पे check करोगे, दो हारा है, यहां unit place पे कितना हारा है, दो हारा है, लेकिन यहां से मतलब नहीं है आपको, आप चार की है, हर चार के बाद वही repetition है, तो मैं का करूँगा, इस वाली digit में 4 से भाग लगाऊंगा, जो power होती है, और remainder check करूँगा, remainder कितना आ रहा है, तो कुछ बात समझ में आई, logic बन गया, यहां क्या होता था, दो की power क्यारे में 4 का भाग लगा तो remainder कितना बस्ता, तीन, और 2 की power उसकी power बन जाती, तीन, तो answer कितना आ गया, 8, तो बस वही काम करना है, आपको यहां पर, आपको क्या करना है, 222 में, की power 222 है नहीं, इस में 4 से भाग लगाना है, और remainder check करना है, तो मैंने remainder divisibility पर पढ़ाया था, लास्त की दो डिजिट चेक करो, 4 के लिए, 4 पंज की unit digit जो आएगी, वह कितनी आजाएगी, star आजाएगी, एक example लो, clear होता जाएगा हर example के बाद में, 122 इसकी power में लिए 63, ठीक है, तो आप क्या करोगी unit place पर क्या है, 2 है, ठीक है, 2 हागया, 63 में 4 का भाग लगाओ, remainder बताओ कितना बचेगा, remainder कितना बचेगा, 4, तो 2 की power कि क्या मिल जाता है आपको, 6 मिल जाता है unit digit, unit digit कितना मिल जाता है, 6 मिल जाता है, आप तो करील होगे न, एक example लो, एक example लो, आर आंसर पताते रहे ना, मेरे साथ साथ, एक example लिए मैंने, 2222222, power 193789, मालो इस तरीके का example में ले लिए, ठीक है बई, तो आपको कुछ नहीं करन तो दो की पावर, एक answer कितना आ गया, 2, समझ गया सब लो, देखो, दो की toxicity हमने चेक कर ली, अगर end करे कोई number 3 में, तो 3 की toxicity सेम है, 3 की power 1, 3 होता है, 3 की power 2, 9 होता है, 3 की power 3, 27 होता है, 3 की power 4 जैसे करोगे, आपको मिलेगा 81, जैसे 3 की power 5 पे आओगे, आपको मिलेगा 243, 3 की पावर 6 करोगे, मिलेगा 729, यानि कि 3971, 3971, 3971, यानि कि इसकी toxicity भी कतनी बन गी, 4 की toxicity बन गी भाई, देखो न, 3, 9, 7, 1, unit place पे, 3, 9, 7, 1, हमेशा 3, 9, 7, 1, के लावा, कोई 4 नमबर नहीं मिलेगा, यहां से आपको, ठीक है, इसके अलावा, एक नमबर यहां पे देखो, 7, 7 की पावर 1 कितना होता है, 7, 7 की पावर 2 कितना होता है, 49, 7 की पावर 3 कितना होता है, 343, यह पता होने चाहिए, 7 की पावर 4 कितनी होती है, important है, 2, 4, 0, 1, 7 की पावर 5 करोगे, तो आपको 7 ही मिलेगा, 7, 9, 3, 1, 7, 9, 3, 1, यानि कि यूणिट, डिजिट क्या रही है, 7, 9, 3, नियुक्त इसके लाबव कुछ है सेवंग時間 कितने की ओर रही है साइक यह साइकलिशिटी कि जान और नमबर आएगा साइट कौन साइट है इंबल इट की पावर बन कतना होता है एट एट की पावर टू कितना होता है gli मैं वह अइट की पावर फी इतना होता है, 4096, जैसे ही 8 की पावर 5 आएगी, फिर से 8 आएगा, फिर से 4 आएगा, फिर से 2 आएगा, फिर से 6 आएगा, 8, 4, 2, 6 ही आएगा हमेशा, यानि कि यहां भी साइकलिटी कि बन रही है, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 2, 6, 8, 4, 2, 6, 8, 4, 2, 6, यानि कि 2, 3, 7, और 8, इन 4 नंबर की जो साइकलिटी होती है, 4, 4 की साइकलिटी बनती है, अब इसके मैं कुछ एग्जाम्पल आपको करवाता हूँ, यहां बैतरीन से, जल्दी जल्दी, question मेरा आप से यह है, 657 की पावर, 199 आजाए, इसका मुझे, मुझे इसकी यूनिट कालनी है, यूनिट इजिट इसकी कितनी आएगी, तो आप बता दोगे, वही 7 है न, और यहां कि 99 डिवैड वे 4 करना, remainder check करना कितना आएगा, remainder आएगा, 3, 96, ठीक है, तो 7 की पावर, 3 हो जाएगा, तो आंसर कितना आजाएगा, यूनिट इजिट कितनी हो जाएगी, इसकी इसकी पावर, 167, ठीक है, मालो यह आजाता है, तो आप क्या करोगे, simply, आप चेक करोगे, 8 है न, तो डिवैड वाई 4 करना, इसको यहां से, तो पावर, remainder कितना बचेगा, इस expression का, 3 आएगा, तो 8 की पावर, 3 हो जाएगा, 8, 84, 8, 12, आजाएगा, मेरा answer कितना आजाएगा, इसकी पावर, 248 होती, तो चार से डिवैड करता, remainder आता है, 0, यहां पर एक important note लिख लेता है, remainder आएगा, 0, तो क्या होगा, फिर, अगर remainder आता है, 0, if remainder 0, तो 8 की पावर, आप क्या बना दोगे, 4, क्या बना दोगे, 4, पूरी पावर लगा दोगे, इसमें, ठीक है, तो answer कितना आजाएगा, इसका unit digit कितनी आएगी, 6, unit digit कितनी आजाएगी, 6, एक और example लेते चलो, एक को शल लिया, मैंने, 3, 4, 9, 3, 2, 1, 3, 1, 9, 2, 7, 8, 6, 1, 3, इस तरे का expression है, फ्रक नहीं पड़ता, यूनिट इजिट नहीं है, मुझे तो, मुझे यूनिट इजिट चाहिए, 3, 13, दिवाइड वाई, 4, remainder क्या आएगे, 1, तो बस 3 की पावर, बन, आंसर कितना आगया, 2, remainder बस्ता जाएगा, वही, पावर बना देना, 2, remainder बस्ता जाएगा, वही, पावर, एक और question ले लो, 947 की पावर 143, मालो यह आजाता है, suppose करो, कितनी पावर है, 43, divide by 4 कर दो, remainder कितना आगया, 3, तो 7 की पावर कितनी मिल जाएगी, 3, 7 की पावर 3 पर मुझे क्या मिलता है, 3, यूनिट इजिट कितनी मिल जाएगी, 3, 3, I hope, यह चीज़ समझ में आचुकी होगी सभी बच्चों के, सभी experience को clear होगी सारी बाते, ठीक है, अब दो नमबर और उठा रहा हूँ, लेखा, 4 की पावर 1 कितना होता है, 4, 4 की पावर 2 होता है, 64, 4 की पावर 3 होता है, 256, जैसे 4 की पावर 4 करोगे, फिर से हैं यूनिट ले पर 64 मिलेगा, 64, 64, 64, 64, यानि की सिर्फ दो डिजिट में लेंगी, और की ओ, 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 यह थुड़ा गलती होगे, यहां पर, एक सेगड रोको, तो चेंज कर देते हैं, 4, 6, 4, 6 होता है, इसको यहां सही कर देंगे, देखो, और की पावर, यह 64, फिर 256, फिर से 4, फिर से 6, फिर से 4 से 6, इस तरीके से आएगा, तो, क्या बनना है, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, इसके लाबा कोई और डिजिट आ रही है, क्या, नहीं आ रही है, तो बस क्या धेहन रखना है, कोई भी नम्बर है, X, Y, Z, या, A, B, C, पहने कुछ भी ले लिया, उसकी यूनिट डिजिट क्या इवन है, तो यूनिट डिजिट क्या मिलेगी, 6, देखो, 4 की पावर, 2 पर क्या मिला, 6, 4 की पावर, 4 पर क्या मिला, 6, ठीक है, अगर ओड है पावर, तो 4, इवन है, 6, कोई भी नम्बर उठा लेना, तुम्हें न, अभी इसके एक्जम्पल लोगा, पहने, एक्जम्पल 4 करोगे, तो फिर से वन, फिर से वन, फिर से वन, फिर से वन, किलियर होगी बात, सिर्फ और सिर्फ दो ही नमबर आ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ दो ही नमबर आ रहे हैं, कौन-कौन से, 9, 1, 9, 1, 9, 1, 9, 1, यानि कोई भी नमबर, A, B, C, अगर end करता है, किसमें, 9 में end करता है और इसकी कोई भी पावर मैंने लगा दी या तो ओड होगी या तो इवन होगी पावर ओड है तो नाए नहीं मिलेगा इवन है तो वन मिलेगा अगर लग रहा है कि मैं बहुत देजी से पढ़ा रहा हूं एक वर धीमे स्पूरिट से देख लेना या रिवेंड करके देख लेना आपको सब्सक्राइब करना सभी लोग सीधा अंसर बताना मेरे को 494 की पावर 163 मालों यह आ जाए पूछा मैंने युनिट डिजिट का है इसकी आप देखते बता दोगे चार है और पावर कैसी है और युनिट डिजिट कितने आएगी 4 494 की पावर 144 होथा तो युनिट डिजिट से हो जाती है समझत के सभी लोग इस चीज को पावर एवन है तो फोर ममान के साथ कैसे नॉनिट डिजिट आपसे पूछ लू कैसी पावर और पावर है और यहीं 999 की पावर 200 हो जाता तो यहीं यूनिटीट की हो जाती वन हो जाती समझ में आई बात एक्जामपल लेते हैं दोचा देखो एक्जामपल लिए मैंने 143 की पावर 192 प्लस 160 161 64 की पावर 143 मैंने आपसे पूशा यूनिट इजिट काईगी इसकी इस एक्सप्रेशन की यूनिट इजिट काईगी तब देख के बताऊंगे आप तीन है ना रिवाट भी 4 कर दो बही चार से पूरा कर जाएगा रिवेंट बचेगा 0 यहीं की पावर तो फोर मिलेगी और पावर बन्ते यह यह यूनिट इजिट है और यसी भी नंबर की तो यूनिट इजिट जीरो का 0 रहेगा, 1 का 1 रहेगा, 5 का 5 रहेगा और 6 का 6 रहेगा, no change, देख लो न, उठाके, 11 का स्क्वार करते हो, 11 का क्यूब करते हो, 11 की पावर 4 करते हो, 14641 मिलता है, यानि कि हर पार कैसा मिल रहा है, 1 मिल रहे न, 0 आ जाए तो 0 मिलेगा, 5 आएगा तो 5 भी मिलेगा, 6 आ जाएगी सारी चीज़ें, आपको ये, 1 आएगा, 1 मिलेगा, 2 आएगा, 2 आएगा, 2 आएगा, 1 आएगा, 0 आएगा, 5 आएगा, 6 आएगा, no change, 10 की 10 डिजिट मैंने कवर करती है, ये यूनिट डिजिट कैसे गूमती है, तो कुछ एग्जांपल के थूरू मैं आपको समझा जाएगे, और next class में मैं इसके कुछ questions अच्छे लेबल के आपको करवा दूँगा, बहुत ही अच्छे लेबल के questions करवा दूँगा, मैं आपको, ठीक है, मैंने का 143, 147 की power, 147 मैंने आपके, multiply 146 की power, 2934, ऐसे करके ले दी मैंने, multiply 199 की power, 186, इस तरीके से मैंने ले दिया, ठ ठीक है, मैंने आपसे पूछा कि इसकी unit digit चाहेगी, एक्सप्रेशन देखके तो कभी नहीं घबराना, आपको कभी भी जिन्दिगी में, एक्सप्रेशन में कुछ ही नहीं ऐसा, unit digit चैक करो, 7 है, 6 है, 9 है, 6 और 9 तो देखते समझ में आ रहा है, change नहीं होगा, 6 ही रहेगा, 9 की पावर, even, पर क्या मिलता है, unit digit, 1, सिर्फ मुझे क्या लिखना है, unit digit, क्या लिखना है, unit digit, और बीच में हो रहा है, multiply, तो multiply कर देना, multiply हो रहा है, multiply कर दो, 9 का square, 1 होता है, 81, तो 1 मिल गया, even power है, 7, divide by 4 कर दो भाई, यहां पर, remainder केतना हैगा, बताओ जल्दी, 4, 44 होते, 3 बचेगा, 7 की पावर, 3 बचेगा, यहां पर, 7 की पावर, 3 पर मुझे क्या मिलने वाला है, 3, 3 into 6 into 1, यानि की 18, unit place पर क्या आएगा, 8, unit digit क्या बन जाएगी, इस expression की, 8 बन जाएगी, एक और example लेते है, एक और example लेते है, question यह तुमारा, 199 की पावर, 186, minus 199 की पावर, 180, 180, 180, change करता हूँ, 173, और यह expression मेरे पास है, मैं आप लोगों से कहता हूँ, मुझे इसकी unit digit क्या है, इस expression की unit digit क्या है, तो आप कहोगे कि यार, यह तो भाई, ऐसा है कि यह पावर क्या है, even है, और यह 9 है, मुझे मिल जाएगा, 1, minus करूँगा, 9 है, 9 की पावर, और मुझे मिलता है, 9, तो मुझे यहाँ मिलेगा, minus का 8, minus 8 का मेरा right answer होगा, कभी भी unit लिए प्लेस पर minus में digit नहीं मिलेगी, यह बात ध्यान रख लेना, minus में कभी digit नहीं मिलेगी, तो मैं क्या करूँगा, 10 एड़ करूगा, या करूँगा मैं इसमें, मैं 10 एड़ करूँगा, हमेशा याद रखो कर मैनस आ रहा है तो यहाँ पर 10 एड़ कर लो, आंसर कितना आ जाएगा, प्लस का 2, या फिर अगर यहाँ 9 था और यहाँ 1 था, तो मैं carry लेता हूं, तो मैं carry लेता हूं, 10, मालो मैंने इसे बचता है न, तो वही process हो गया, अगर एक आ रहा है, तो 10 के रही लोगे, तो बन जाएगा है 11, 11 में सुनों निकाल तो आंसर कितना आ जाएगा 2, तो यहाँ कितने बन जाएगा 2, तो जबकि मैनस में बचेएगी, तो क्या करना है, प्लस का 10 करना है, प्लस का 10 करना है, आंसर सीधा सीधा आ जाएगा हमारा, ठीक है, समझगे बात को समीलो, चलो बढ़ते हैं आगे, एक आद दो एक्जामपल हो लेता हूँ, फिर नेक्स क्लास में आपको इसके बहुत की बहुत की बहुत की बहुत की बहुत क्यों सकते हूँ, क्योंकि आज की जो theoretical class है, आपको की पावर, 340, प्लस, 143 की पावर, 280, प्लस, 155 की पावर, 198732, इसका मुझे यूनिट इजिट बताना है, इस expression की मुझे यूनिट इजिट बताना है, तो आप क्या करोगे, दो है, यहाँ पर एक मिलेगी, दो की पावर 4, यहाँ पर 3 है, डिवैड बाई 4 करोगे, 2 की पावर, 4 में मिलेगा, 6, 3 की पावर, 4 में मिलेगा, 1, तो मैं आप मिल रहा है, 5, 6 और 6, 12, आंसर कितना आ जाएगा, दो, इसी जल्दी के साथ, समझते हुए, आपको आंसर लाना है, ठीक है, एक और कॉस्टन लिख लो, देखो, रेंडबली मैं कॉस्टन लिख रहा कोंसेप के लिए रोने चाहिए, 2378, साइकल सिटी कितनी हैं कि 4 की साइकल सिटी है, 4 के बाद दोबर रिपिटेशन चलता है, 4 और 9, 2 की साइकल सिटी हैं कि, और 0, 1, 6 और 5, नो चेंच, यही रण दिती रहेगी पूरी, इसके लाबा कुछ है के इसमें, कुछ भी नहीं है, कर लो solve इसको, एक और question कर वा देता हूँ, एक और question उठाते हैं, एक और question लेते हैं, 399 की power 241 plus, प्लस नहीं, multiply में लेते हैं इसको है न, अब कियार multiply में कर लेते हैं, multiply 148 की power 152, multiply 155 की power 243, multiply 166 की power 293, अगर मुझे इसका unit digit निकालना है, तो क्या आएगा बताओ जल्दी, सोच के बताना, within seconds, क्यों आएगा, उसका reason बता रहो है, within seconds क्यों आजाएगा, देखो भाई, 5 पर 5 रहेगा, 6 पर 6 रहेगा, 5 के 30, answer कितना आने वाला है, 0, unit digit कितनी आएगी, 0, बागी चेक मत करो, क्या जरू होते है, 95, 9 हो जाएगी, 8 में divide by 4 करोगे, यहां पर 0 बचेगा, 8 की power 4 मिल जाएगी, तो मुझे क्या मिलता है, 8 की power 4 पर 6 मिलता है, कुछ मतल आपको सारी की सारी 10 की 10 डिजिट के बारे में समझा दिया, ठीके, क्या होता है, और next class में नके questions ट्राई करेंगे, ठीके, यह conceptual class थी, ठीके, तो अगर आपको भाई से सब पसंद आ रहा है, तो share करना, यार इसको है न, session को share कर देना, crime पंत्रा को subscribe कर लो, और आपको कुछ और तरह के वीडियो चाहिए, या कुछ भी चाहिए, तो वो मिरको बता दो, हम उस तरह की वीडियो जाने का प्रयास करेंगे आपके साथ, ठीक है बाई, और कोई बात हो तो, वो भी बता सकतो, comment में, ठीक है, पढ़ाई से related, हाँ, ठ थैक्यू